नए विडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। मुण शुज विडियोज देखने को मुझाने कि ऐल्तृ हाई आश्य०ू है चले अरे अमा जनम दें मुबारक हो, जनम दें मुबारक हो ऑची सती भीम्, बात है आश्य दें अ刹 उमा बहूत कुप सुरत लगए है ने ने चलो केक कार ते है केक काटो, बिटी तुम्हे कामेश्वरी जी का इंतजार है सॉरी, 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 उमा बिटी नेता जी का फोन आ गया था उनसे डोनेशन की बात कर रही थी चलो केक काटो ये लो आपी बाल देटू यू नेता बेटी, पहले जोती दीदी को खिलाओ नहीं, दीदी से बड़ा दर्जा मा का होता है आपने इन लोगों को अनाता अश्रम की इंचार्ज की हैसियत से नहीं बलके मा बन कर पाला है इसलिए पहला हग आपका है आया ये देखो उमा, मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ जीवन भर, तीपक की तरह जगमगाती रहूँ उमा बेटी, मेरी तरफ से ये छोटी सी भेंट मेरा आर्मान है, तेरे गले में जल्दी ही मंगल सुत्र देखो अरे, तुम रूने लगी? जिनके पास जबान नहीं होती, वो अकसे रासों से बाते करने लगते हैं एक बात पूछो, पूछो, तुम अनाद बच्चों से इतना ज़्यादा प्या करती हो? इसलिए कि मैं भी एक अनाद हूँ, मेरे पास कार, बंगला, जायदार, तैंक बालन्स, सब कुछ है मगर मा बाप नहीं है, मा नहीं है, मा ना, लेकिन बाबुजीत तो है ना? है, मगर वो बाप जैसे नहीं है जोती, जोती, माई चाइल, कम एर, कम एर, माई तॉटर, तुम्हें तुम्हें तुम्हारी नई मम्मी से मिलाता हूँ आपने फिर शादी कर ली? करनी पड़ी, तुम तो जानती हो, आज तुम्हारी स्वरगवाशी मा का जनम देन है इस शोबफसर पर एक बेटी के लिए माँ से अच्छा और क्या तुफ़ा हो सकता है समझ लो, यह तुम्हारी मा का पुनर जनम हुआ है अब तक आप मेरी मा का पुनर जनम दो बार करा चुके है मेरा क्या दोश? तुरहारी मा मर गई इसके बात की दो ना जाने किसके साथ भाग गई? इसलिए चौथी शादी करने पड़ी अगर यह भी किसी के साथ भाग गई, तो पाच्वी शादी कर लूगा यह सब कहते, आपको जरा भी संकोश नहीं होता संकोश किस बात का? जब एक दुरोपती पांच से शादी कर सकती है तो मैं पांच दुरोपती से शादी क्यों नहीं कर सकता? आप इतना भी नहीं सूछते है कि जिससे आप शादी करते हैं वो आपकी बेटी की उमर की है आखिर आप पैरसे के बल पर कब तक दूसरों की जिन्दगी से खेलते रहेंगे तो क्या करूँ इन लड़कियों की माताओं के साथ शादी कर लो अगर ये भी मर गई या किसी के साथ भाग गई तो मैं इससे भी जवान लड़की के साथ शादी करूँगा और तुम बीच में नहीं बोलोगी अगर तुम को भी किसी भूड़े के साथ शादी करनी है तो कर सकती हो, मैं भी बीच में नहीं बोलूगा टारली, आओ, तुम्हें बेटरूम दिखाओ कोई नहीं है मेरा, कोई नहीं ये सब अनाथ ज़रूर है मगर आपस में एक दूसरे का सुख दुख तो बांट लेते है मेरी किसमत तो इनसे भी बुरी है मैं अनाथ भी हूँ और अकेली भी हूँ ऐसा मत कह, मैं हूना तेरे साथ भले ही मैं तेरा दुख दूर नहीं कर सकती मगर पाढ़ तो सकती हूँ मा की बार, आज पहली बार, मुझे तुम से प्यार मिलाए आज से मैं तुम्हें आया नहीं सावित्री माह कहा करूँगी सावित्री माह कहा करूँगी सावित्री माजा उले सावित्री माजाय दुम्हें य्यूओ उन सावित्री माजет जुम्हें हमारे प्यार में क्या कमी रह गए थी, कि तो हमें छोड़कर चली गए जैरकाना ही था तो मुझे भी किला देती ऐसी क्या बात हो गई, जो हुमा ने आत्मात्या कर ली मैं चारी कुंगी थी इसलिए बोल भी नहीं सकी आपने पुलीस में कंप्लेंट करवाई कंप्लेंट लिखा थी, तो इसका पोस्मॉर्टम किया जाता मैंने तो सोचाता, इसके बदन को हल दिल लगाऊंगी इसके हाथ पाउं में महनी रचाकर इसे दुलान बनाऊंगी पर इसके बदन का पोस्मॉर्टम कराकर दुरगत बना दो नहीं, नहीं, मैं इतनी कटवर नहीं हो सकती मैंने इन सबको बेटियों की तरह पाला है इनके लिए मैंने आज तक शादी भी नहीं की यह मैं कैसे सह सकती हूँ काव में एक कहावत है के बच्चे की लाश पर मा से ज्यादा डायन रोती है कामेश्वरी बाई कुछ ज्यादा ही रो रही है कहीं ऐसा तो नहीं के उनके आशू उमा के लिए नहीं बलके हमें दोका देने के लिए नहीं ऐसी बात नहीं है कोई ना कोई बात तो जरूर है जो तुम रो भी नहीं पा रही बताओ क्या बात है तुम चुप क्यों हो पूमा जिंदगी भार नहीं बूल पाई इससे ज्यादा दुख उसकी आत्मा को इस बात का होगा के उसके मन्ने के बाद भी कुछ लोग कुंगे रह गए बस जोती बस भले मुझे नोकरी से निकाल दिया जाए अपमें चुप नहीं रह सकती कामिश्वरी सच मुझ डायन है नागल है जब इस महिला अनाथ आश्रम की कोई लड़की जवान होती है वो उसके इजद का सवदा बड़े लोगों से जबर्दस्ति कर डालती है उमा इजद्दर लड़की थी बेजद होकर जीना उसने पसंद नहीं किया इसने जान दे दी उमा की मौत मौत नहीं बगावत है जो उसके सास खतम नहीं होगी अब और कोई उमा यहां बर्बाद नहीं होगी हलो, पुली स्टेशन आप इसी वक्त महिला आना था श्रमा जाएए अजयो हलो झाल और करते दूप्मा थे झाल झाल हलो, आप